सूमो पर कहर की है आज तेलंगाना में बस और ट्रेन की टक्कर में 13 बच्चों की मौत हो गई वही पठान कोट में आटो रिक्षा और बस की टक्कर में 9 बच्चे खायल हो गए हाथे के बाद गुसाई भी ने बस को फूख डाला आप दो तस्वीरे देख रहे हैं आप पंजाग की तस्वीरे देख रहे हैं जहां 9 बच्चे थायल हुए उसके बाद आपाख हो दिया वहाँ पर जनकानी और बस को फूख डाला वही दूसी तरफ तेलंगाना की तस्वीरे जहां पर एक अन्मैंड क्रॉसिंग था मानव रही क्रॉसिंग था रेलवे का ये बस स्पीड पर भगा के लेकर जा रहा था बस का ड्राइवर जो बताया जाता है कि बल्कुल नया ड् उसके बाद तेरा बच्छों की मौत की ये दुखख ख़बर आई ए सबसे पहले तलंगाना की बात कर लेते हैं हम लोग तलंगाना के में धाक में स्कूल बस और ट्रेन के बीच में टक्र हुई तेरा बच्छों की मौत हो गई और पंदरह से ज़्यादा बच्छे घाल आपको बता दे कि रेल मंतरी इस पर संसद में दोपहर करीब तीन बजे अपना बयान देंगे आपको हम अनिमेशन के जरी ग्राफिक्स के जरी दिखाते हैं कि आखिरकार ये हाथा कैसे हुआ ये बस आज सुबह स्कूल लेकर जा रही थी बच्चों को और अचानक से पीछे स जाती है बताया जा रहा है कि जो बस का ड्राइवर है उसकी भी मृत्यू हो गई है इस हाथसे में लेकिन जिमेवार कौन है लगातार ये अन्मैंड क्रोसिंग्स मानव रहित क्रोसिंग्स हमेशा से ही बड़ी वज़ा रहे हैं रेल हाथसों के अब